find out करनी है और हमको दिया हुआ है कि roots equal है मतलब कि roots अगर equal है तो discriminant होगा वो 0 के बराबर होगा मतलब कि b square minus 4 a c 0 के बराबर होगा तो हम value पुट करते हैंगे तो b की value है minus 4 k तो minus 4 k का whole square minus 4 a की value है 1 और c की value है k इसे equals to 0 यहाँ पर हमको values बोला गया है minus 4 k is equals to 0 अब यहाँ से 4 k हम common ले लेंगे तो यह बच्चे का 4 k minus 1 is equals to 0 अब यहाँ से या तो 4 k is equals to 0 होगा या फिर 4 k minus 1 equals to 0 होगा तो यहाँ से मारे पास k की दो value हैंगी k को या तो 0 होगा या फिर k की value जो होगी वो 1 by 4 के बराबर होगी की बराबर होगी